Hello guys, welcome to hpcompetitiveexams. देखिए, जैसा आपको पता है डेली हमारी क्लास होती है जीके की, कभी-कभी जो है बीच में मिस हो जाती है, लेकिन मेरी कोशिश रहती है डेली इसे आठ बजे पोस्ट करने की। तो जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं मैं उनको बता दूं, आठ बजे जो है मैं इस क्लास को पोस्ट करता हूं और ये लाइव प्रीमियर रहता है। इसमें आप जो है लाइव कमेंट कर सकते हैं, मैं साथ के साथ रिप्लाई जहां तक मुझसे हो पाता है मैं साथ के साथ रिप्लाई भी आपको देता हूँ। आज हमारी पच्चीसवीं क्लास है, इससे पहले चौबीस अन्य क्लासें मैं ले चुका हूँ, नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा। उसकी प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने एच पी पी एस सी करके, उस प्लेलिस्ट में आपको सारी अन्य क्लासें मिल जाएंगी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनमें डिस्कस किए हुए हैं हमने, और इनकी जो पीडीएफ है उसे मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां जरूर जुड़ जाइएगा। चलते हैं हम आज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा हमारा आज का, अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए किस बौद्ध भिक्षु को जो है हिमाचल प्रदेश भेजा था? तो बेसिकली इसने चार बौद्ध भिक्षुओं को हिमाचल में भेजा था, लेकिन आपको निम्न में से बताना है, जो ऑप्शन आपको प्रोवाइडेड है वहां से आपको बताना है। तो इन्होंने जो है मजीजम करके एक बौद्ध भिक्षु थे, उन्हें हिमाचल भेजा था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी जो है मैं दो टर्म आपको हमेशा बताता हूँ, एक आपको बौद्ध भिक्षु टर्म देखने को मिलेगी और एक आपको मिलेगा बौद्ध अनुयायी। ये दो जो है आपको अक्सर जो है एग्जामों में देखने को मिलते हैं, बौद्ध भिक्षु और बौद्ध अनुयायी। हालांकि एग्जामिनर पूछता नहीं, पूछता तो नहीं है इनके बारे में, लेकिन आपको फिर भी नॉलेज होनी चाहिए कि भिक्षु क्या होते हैं और अनुयायी जो है वो क्या होते हैं। तो देखिए, जो बौद्ध धर्म का प्रचार करते हैं, हालांकि दोनों बौद्ध धर्म का प्रचार करते हैं, भिक्षु भी प्रचार करते हैं अनुयायी भी, लेकिन बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए जो अपना घर वगैरह सब कुछ छोड़ के चले जाते हैं, मतलब अपने घर से निकल जाते हैं तो बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए उन्हें कहते हैं बौद्ध भिक्षु। लेकिन घर में रहते हुए गृहस्थी का जो जीवन है उसे व्यतीत करते करते भी आप जो है अगर बौद्ध धर्म का प्रचार करते हैं तो आप कहलाते हैं बौद्ध अनुयायी। तो जो घर में ही रह के बौद्ध धर्म का प्रचार करें उन्हें बौद्ध अनुयायी कहा जाता है, और जो घर से बाहर निकलकर बौद्ध धर्म का प्रचार करें तो उन्हें कहते हैं बौद्ध भिक्षु। तो ये बौद्ध भिक्षु थे, इनका नाम था मजीजम, ठीक है। तो ये इनको भेजा था किसने? अशोका ने भेजा था, महान अशोक जिसे हम कहते हैं, इसने भेजा था। इसके साथ चार, चार जो है अन्य भी थे बौद्ध भिक्षु। अच्छा, अगर मैं साथ के साथ बात करूं, अशोका जो था इसने काफ़ी जो है स्तूप बनवाए थे हिमाचल प्रदेश में, और इसने कहाँ कहाँ कुल्लू हो गया आपका, कांगड़ा हो गया, वहाँ पे स्तूपों का निर्माण करवाया था। अब इसका स्तूप पूछता है एग्जामिनर कि कहाँ का स्तूप था जिसे एक मुस्लिम ने फिरोजा कोटला, जो कि आपका लोकेटेड है कहाँ पे, दिल्ली के अंदर, इसका नाम बदल दिया गया है, जो फिरोजा कोटला मैदान है इसका नाम आप मुझे बताओगे, वहाँ पे ग्राउंड है फिरोजा कोटला दिल्ली में, उसका नाम क्या रखा है, पूछ सकता है एग्जामिनर, इंपॉर्टेंट है। तो पोंटा साहिब में एक अशोका ने क्या कहते हैं उसको स्तूप बनवाया था, उसे एक मुस्लिम ने जो है वहां से लेके गया था कहाँ पे, तो ये लेके गया था फिरोजा कोटला दिल्ली।
तो इसके बारे में एग्जामिनर पूछता है क्योंकि हाईलाइटेड रहता है। इसे एक मुस्लिम जो है लेके गया था कहाँ पे, फिरोसा कोटला में, तो पोंटा साहिब का जो स्तूप था अशोका का उसे लेके गया। नेक्स्ट देखते हैं हम। और अशोका ने जो है कौन सा धर्म अपनाया था, तो इसने अपनाया था बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म अपनाया था। इसकी एक बैटल थी जो कि सबसे इतिहास की सबसे जो है खूंखार बैटल जानी जाती है, सबसे ज़्यादा खून खराबा जिस बैटल में हुआ था उसे हम कहते हैं बैटल ऑफ कलिंगा। कलिंगा का युद्ध ये हुआ था आपका दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में युद्ध हुआ था अशोका का। और तभी से जो है अशोका का मन जो है चेंज हो गया था, ये बहुत जो धर्म था इसकी तरफ थोड़ा सा जो है झुकाव बढ़ गया था और इसने बौद्ध धर्म अपना लिया था। इसी के साथ साथ जो कनिष्क थे, कनिष्क थे उसने भी जो है बौद्ध धर्म अपना लिया था, तो इसको जो है कनिष्क को सेकंड अशोका के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अपने वर्णन में किसने त्रिगर्त को पूर्व से पश्चिम तक दो सौ सतासठ मील और उत्तर से दक्षिण तक दो सौ तेरह मील लंबा बताया है। तो काफ़ी जो है यात्री आए हैं हिमाचल प्रदेश में, उन्होंने अपने वर्णन दिए हैं। तो एक यात्री थे, उन्होंने अपना जो डिस्क्रिप्शन दिया था उसमें लिखा था कि जो त्रिगर्त था उस समय हमारा वो पूर्व से लेकर पश्चिम तक दो सौ सतासठ मील है और उत्तर से दक्षिण तक जो है दो सौ तेरह मील है। ये है हवेन सांग, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा। ये कौन सा यात्री था? चीनी यात्री था, चीनी जो है यात्री था, इसका नाम था ह्वेन सांग। तो ये आया था किसके कार्यकाल में आया था, एग्जामिनर पूछता है। तो देखिए ह से है ह्वेन सांग और ह से है हर्षवर्धन। जो राजा हर्षवर्धन थे उसके कार्यकाल में आया था ह्वेन सांग। तो I hope आपको ये भूलेगा नहीं, दोनों का नाम ह ह से है, तो इस तरह से आप जो है इसे याद कर सकते हैं। ह्वेन सांग जो थे वो हर्षवर्धन के कार्यकाल में भारत आया था और इसने जो है जालंधर, जो कि उस समय हमारी त्रिगर्त की राजधानी हुआ करती थी, वहाँ से हिमाचल का दौरा शुरू किया था, कुल्लू लाहौल होते होते सिरमौर। तो इसने जो भी इसके अपने वर्णन थे यानी डिस्क्रिप्शंस थे उसमें इसने लिखा था। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस क्षेत्र में सबसे कम वर्षा होती है या कम वर्षा होती है, तो कौन से क्षेत्र है, इन्हें बोलते हैं हम ट्रांस हिमालय, यानी option number C. Trans Himalaya में जो है सबसे कम वर्षा होती है। अगर सबसे ज़्यादा वर्षा की बात करूं मैं, कांगड़ा, शिमला और सिरमौर, यहाँ में जो है यहाँ के जो आसपास के एरिया है यहाँ पे 140 सेंटीमीटर तक की वर्षा होती है, यानी सबसे ज़्यादा बारिश होती है यहाँ। अब भारत की बात करूँ मैं, इंडिया लेवल से पूछता है एग्जामिनर, तो इंडिया में सबसे ज़्यादा जो बारिश होती है वो होती है आपकी कहाँ पे, तो ये मासिन राम करके जगह है, मासिन राम मेघालय पे। कहाँ पे है, तो मेघालय जो हमारा राज्य है वहाँ पे है मासिन राम। अब यहाँ की जो हिल्स है वो है गारो हिल्स या फिर खासी हिल्स, ये जनजातियाँ भी है यहाँ के, और खास साथ के साथ यहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं वो गारो हिल्स और खासी हिल के नाम से जाना जाता है। लेकिन हिमाचल की जो माउंटेन रेंज है वो है हिमालयास। हमारे यहाँ पे कौन से है, तो हिमालयास। तो याद रखना, हिमालय का अगर आपसे पूछे हिमालय का मासिन राम किसे कहा जाता है, हिमालय का मासिन राम।
तो हिमालय का मासिनराम कहा जाता है हमारे धर्मशाला को। हमारे धर्मशाला को जो है हिमालय का मासिनराम कहा जाता है, लेकिन एक्चुअली जो मासिनराम है वो लोकेटेड है मेघालय के अंदर, जहाँ भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है और हिमाचल में धर्मशाला में जो है सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, इसीलिए इसे कहा जाता है हिमालय का मासिनराम। हिमालय जो है ये रेंज आपकी मेघालय में नहीं है, ये आपकी ऊपर ऊपर से जो है उत्तराखंड से होती होती इंडिया, ये क्या कहते हैं आप, इंडिया नहीं हिमाचल प्रदेश, ठीक है, नेपाल से होती होती अरुणाचल प्रदेश को चली जाती है। तो मेघालय में गारो हिल्स और खासी हिल्स है, इसीलिए जो है धर्मशाला को हिमालय का, हिमालय का जो है मासिनराम कहा जाता है, क्योंकि हिमालयन जो रेंज है वो हमारे हिमाचल में है। अच्छा, धर्मशाला के बाद सेकंड कौन सा स्थान है हिमाचल में जहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होती है? तो आपको याद करना है ये है शिमला। धर्मशाला के बाद जो सेकंड प्लेस है वहाँ वो है शिमला, जहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होती है। सबसे कम वर्षा होती है हमारी लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है कायस वन्य जीव अभ्यारण्य, कायस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है, ये आपको बताना है। जल्दी से कमेंट कीजिएगा। जो भी नए बच्चे जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा प्लीज़, ये रिक्वेस्ट है आपसे। शेयर करना नहीं करना वो आपकी मर्जी है, शेयर मत भी करिए क्योंकि उससे कंपटीशन ही बढ़ेगा आपका, ठीक है। तो शेयर करना नहीं करना वो आपकी अलग चॉइस है, लेकिन लाइक जरूर कर दीजिएगा, इससे मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए जो है अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराया जाए। तो कायस जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये लोकेटेड है कुल्लू के अंदर, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका जो एरिया है वो है चौदह किलोमीटर के, चौदह वर्ग किलोमीटर का जो है इसका पूरा क्षेत्रफल है और उन्नीस सौ चौवन में ये बना था। कब बना था? 1954 में। इससे मैं कुछ एक और क्वेश्चन आपको करा देता हूँ कि कुल्लू के जो important important wild life sanctuaries है वो एग्जामिनर पूछता है इसके वन्य जीव अभ्यारण्य। एक तो याद रखना आपने यहाँ तीर्थन है, एक है रौंज, फिर खोखण करके है, एक कंवर या कानवर करके आपको मिलेगा, वो भी लोकेटेड कहाँ पे है? ये आपके कुल्लू के अंदर है। और हिमाचल प्रदेश में कितने नेशनल पार्क है? अगर राष्ट्रीय उद्यानों की बात करूं मैं तो हिमाचल में टोटल राष्ट्रीय उद्यान है पाँच। डायरेक्टली अगर आपका सी या डी ग्रेड में एग्जाम के सी डी के एग्जाम में अगर आपसे पूछ ले कि कितने राष्ट्रीय पार्क है हिमाचल में, तो आपको याद करना है पांच पार्क है नेशनल, जो राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट देखिएगा, प्रसिद्ध मशरूर कट मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो मसरूर कट जो टेम्पल है हमारा, इसका निर्माण किसने करवाया था, इसके एस्टेब्लिश करवाया था किसने? तो ललितादित्य ने इसे बनवाया था। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कश्मीर का राजा था, कहाँ का? कश्मीर का किंग था। हालांकि कुछ जगह आप पढ़ोगे कि पांडवों ने इसका जो ये मंदिर है इसका निर्माण करवाया था, लेकिन बुक्स में जो है जो कि मेनली काउंट किया जाता है वो ललितादित्य को काउंट किया जाता है। कश्मीर का राजा था, इसने आठवीं शताब्दी में जो है इसका निर्माण करवाया था।
आठवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया था और ये राजा था कहाँ का? कश्मीर का। अच्छा, लोकेटेड कहाँ पे है मशहूरगढ़? तो ये कांगड़ा के अंदर लोकेटेड है। कांगड़ा जो हमारी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे लोकेटेड है। यहाँ का एक जो फेमस है यानी जो मुख्य धार्मिक स्थल है, आकर्षण केंद्र है, उसका नाम है ठाकुर द्वारा। यहाँ पे राम, लक्ष्मण और सीता की जो है मूर्ति लगी हुई। ये बेसिकली पांच मंदिरों का ग्रुप है और इसे जो है अदर नेम क्या है इसे, तो हिमाचल की अजंता के नाम से इसे जाना जाता है। Ajanta of Himachal, Ajanta of Himachal के नाम से इसे जाना जाता है। इसकी जो शैली है यानी बनाने का जो तरीका है वो है नागर शैली। ये उत्तर भारत यानी नॉर्थ इंडिया के जो भी मंदिर होंगे वो ज़्यादातर नागर शैली में आपको मिलेंगे, जबकि जो साउथ इंडिया के मंदिर होंगे, साउथ इंडिया के जितने भी मंदिर रहते हैं वो द्रविड़ शैली में बनते हैं। वो कौन सी शैली में होंगे आपको द्रविड़ शैली में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए, पुत्र जन्म पर मनाया जाने वाला त्यौहार जिसका नाम है गोची। तो गोची फेस्टिवल कौन से डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, कौन से जिले में मनाया जाता है? तो गोची जो आपका फेस्टिवल है बच्चा यानी जो लड़का है उसके बर्थ पे मनाया जाता है। ये है आपका लाहौल स्पीति। यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। और पिछले साल जिसके घर में बच्चा हुआ हो और लड़का हुआ हो तो उसके लिए त्यौहार मनाया जाता है बेसिकली आपके कहाँ पे, लाहौल स्पीति में। पिछले एक साल में अगर किसी के घर बच्चा हुआ तो वही मनाते हैं और बेसिकली फरवरी में मनाया जाता है। चंद्रभागा जो वैली है वहाँ की, वहाँ मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है मिंजर मेला कब मनाया जाता है? मिंजर मेले से एग्जामिनर पूछता है तो काफ़ी कन्फ्यूजन रहती है इसमें कि कब मनाया जाता है। तो देखिए, जो भी मिंजर मेला है हमारा, ये मनाया जाता है अगस्त के सेकेंड संडे को। जो दूसरा रविवार होता है अगस्त महीने का, उसको ये शुरू होता है और सात दिन तक चलता है, यानी थर्ड संडे को जाके ख़त्म हो जाएगा। अभी अगस्त में मनाया जाता है तो यहाँ पे आप मुझे बताओगे, मुझे बेसिकली हिंदी जो कैलेंडर है वो आता नहीं है, ये शर्म की बात है हमारे लिए, जो हमारा हिंदू कैलेंडर है वो नहीं आता। तो क्या आप बता सकते हो कि अगस्त को हम अपने हिंदू कैलेंडर में क्या कहते हैं? जो हमारा हिंदू कैलेंडर है उसमें अगस्त को क्या कहा जाता है? मुझे नहीं आता, मैं आपको जो है सही सही बता दूं, मुझे नहीं आता है। जो अपना अपना हिंदू कैलेंडर है वो नहीं मैं याद मुझे। तो ये आपका अगस्त से शुरू होता है और सेकंड संडे से शुरू होता है। अभी इसमें मक्की नारियल को जो है बहाया जाता है किस नदी में? मिंजर इसे हम कहते हैं। मिंजर जो है इसे बहाया जाता है कौन सी रिवर के बीच में? तो रावी रिवर। ये भी एग्जामिनर पूछता है कौन सी नदी के अंदर बहाया जाता है, तो रावी रिवर के अंदर। जो पहले यहाँ की प्रथा थी इस मेले की, उसमें था कि भैंसों की बलि दी जाती है, दी जाती थी उस समय, अब तो शायद नहीं दी जाती इसमें, और सात दिन तक ये मेला चलता है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है थाना पलों जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनने जा रही है?
तो थाना प्लो जो है ये हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट है हमारा, ये बनने जा रहा है कौन सी नदी के ऊपर? तो ये बनेगा ब्यास रिवर के ऊपर। हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा यहाँ पे? फर्स्ट हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, लोकेटेड कहाँ पे है? तो मंडी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। अभी देखिए, जैसे आपको नदियाँ याद होगी, नदियों का जो स्ट्रक्चर होगा वो याद होगा कि सतलुज कहाँ से निकलती है, चिनाब जो है कहाँ कहाँ बहती है, यमुना जो है कहाँ कहाँ बहती है। तो अगर आपको कभी कभार जो है तुक्का लगाने का भी ऑप्शन में अगर मिले, ऐसा चांस मिले तुक्का लगाने का भी, तो भी आप जो है नदियों को देख के भी तुक्का लगा सकते हो। ठीक है, जैसे आपको पता हो कि अगर मंडी ऑप्शन में मिल जाए तो आपको पता हो कि ब्यास वहीं से जाती है। अगर आपने नदियाँ याद कर ली है तो दो ऑप्शन कोई और मिल गए आपको, आपको पता है कि ब्यास वहाँ से नहीं जाती, तो आप जो है उन दो ऑप्शन में से तुक्का लगा सकते हो। तो जो है हर एक चीज़ का एक दूसरे के साथ लिंक करके आप अगर याद करोगे तो आपको जल्दी जो है चीज़ें याद करने में सहायता मिलेगी। और जो ये थाना प्लो है ये एक सौ इक्यानवे मेगावाट की आपकी जो है जल विद्युत परियोजना है। अच्छा, बनाई किसकी सहायता से जा रही है ये एग्जामिनर जरूर पूछता है, या किसके अंतर्गत बनाई जा रही है? तो ये बनाई जा रही है आपकी एच पी पी सी एल के द्वारा, Himachal Pradesh power corporation limited द्वारा बनाई जा रही है। और सैंज सोंगटोंग जो भी परियोजना है ये भी इन्हीं के द्वारा बनाई जा रही है। ये जो आपकी थाना प्लो है इसमें 107 मीटर ऊंचा ग्रेविटेशनल जो है डैम बनेगा, यानी गुरुत्वाकर्षण बांध बनेगा। एक डैम का निर्माण किया जाएगा यहाँ पे 107 मीटर ऊंचा, ठीक है, ग्रेविटेशनल डैम यानी गुरुत्वाकर्षण बांध। अभी ऊहल थ्री पूछा था आपने एग्जामिनर ने, ऊहल थ्री तो वो भी कहाँ थी? वो भी मंडी के अंदर लोकेटेड थी। नेक्स्ट देखिएगा, लाहौल स्पीति की प्रसिद्ध चंद्र घाटी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो चंद्रा घाटी का जो है अदर नेम क्या है? सिर्फ चंद्रा घाटी का, नॉट चंद्रभागा, नॉट भागा, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ क्या है? चंद्रा वैली। तो चंद्रा वैली को हम जानते हैं रंगोली के नाम से, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। अब मैं ये ध्यान देखिएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो हमारी चंद्रभागा घाटी है उसे हम जानते हैं पट्टन के नाम से। चंद्रभागा, ये सिर्फ चंद्रा है, ये सिर्फ कौन सी है? चंद्रा घाटी, इसे हम जानते हैं रंगोली के नाम से। जो आपकी चंद्रभागा घाटी है इसे हम जानते हैं पट्टन के नाम से। और वहीं पे अगर मैं बात करूं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ भागा घाटी की, तो भागा घाटी को जाना जाता है किसके नाम से? गारा जा, गारा के नाम से। तो देखिए यहाँ से निकलती है आपकी स्पीति और भागा रिवर, और यहाँ से आती है ऊपर से आपकी चंद्रा रिवर। चंद्रा रिवर आगे क्या बनती है? तो यहाँ पे जो है चंद्रभागा का मिलन होता है। तो इस तरह से जो यहाँ की होगी वो भागा घाटी होगी आपकी, इस साइड की होगी चंद्रा घाटी होगी, और बीच का जो एरिया होगा उसे चंद्रभागा के नाम से जाना जाएगा। तो इनके जो है अलग अलग नाम है। भागा का नाम है गारा, जो अदर नाम है इनका सेकंड नाम है। चंद्रभागा का नाम है पट्टन, और चंद्रा का नाम है रंगोली।
नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटखाई रियासत की स्थापना जो है निम्न में से किसने की थी? तो कोटखाई जो थी इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? यह की गई थी अहिमाल सिंह द्वारा। अब अहिमाल है या अहिपाल है, इसमें मेरा को थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है। तो इसे जो है मैं अगले टाइम जब भी मैं करवाऊंगा तो उसमें जो है इसके बारे में पूरा आपको करा दूंगा कि क्या था इसका करेक्ट। आई थिंक यहाँ पे अहिपाल होगा या अहिमाल होगा, तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसे आप जो है स्किप कर सकते हो इस क्वेश्चन को, लेकिन मैं अदर जो है ऑप्शन है वहाँ से करवा देता हूँ आपको। तो देखिए प्रद्युम्न ने जो है इसने बुशहर रियासत की स्थापना की थी, बुशहर रियासत। गिरिसेन की बात करूँ तो इन्होंने क्योंथल जो रियासत थी हमारी, क्योंथल जो रियासत थी उसकी स्थापना की थी किसके द्वारा? गिरिसेन द्वारा की गई थी। और करमचंद जी ने जो है ये जुब्बल रियासत जो थी, जुब्बल रियासत, तो जुब्बल रियासत की स्थापना किसने की थी? करमचंद ने, क्योंथल की गिरिसेन ने और प्रद्युम्न ने बुशहर, बुशहर रियासत की। कोटखाई की जो है इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है मेरे को, जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा उसमें इसके बारे में आपको जो है जरूर बताऊंगा। तो अहिमाल या अहिपाल होगा यहाँ पे, इसे आप स्किप कर दीजिएगा, बाकी तीन याद कर लीजिएगा, प्रद्युम्न, गिरिसेन और करमचंद। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख सेनापति ने स्पीति बौद्ध मठों को जला दिया था? यानी जो बौद्ध मोनेस्ट्रीज है हमारी स्पीति के अंदर लोकेटेड है, तो कौन सा जो है सिख सेनापति था, सिख कमांडर था, उसने जलाया था, इसका नाम था जोरावर सिंह, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा सी हमारा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर, जोरावर सिंह। इसने जलाई थी जो बौद्ध मोनेस्ट्रीज है हमारी लोकेटेड कहाँ पे, स्पीति के अंदर जो लोकेटेड थी। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। और जल्दी ही जो मेरा एक लेक्चर आता था नौ बजे, वो भी किसी कारण से छूट गया बीच में ही, एक ही लेक्चर आ पाया उसका, उसके बाद उसकी वीडियो बनाने का टाइम ही नहीं लगा, तो मेरे पास इतना समय भी नहीं होता। तो मैं कोशिश करूंगा मंडे से, जो भी हमारी छब्बीस या सताईस तारीख है, मंडे को अट्ठाईस तारीख है, तो तब से जो है हम उसका सेकंड पार्ट शुरू करें। और साथ के साथ जो भी अन्य वैकेंसी आई है हमीरपुर बोर्ड की, उनकी जो है जे ओ के किस तरह से तैयारी करनी है उसकी मैं एक वीडियो पब्लिश कर चुका हूँ। अदर जो भी है, अगर आपको किसी अन्य पोस्ट से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर कीजिएगा, और बाकी जो है उसकी भी हम तैयारी करना शुरू करेंगे जल्दी ही। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। So thank you for watching us, have a good day.